उत्तराखंड राज्य का कर्ज अब मर्ज बनता जा रहा है। प्रदेश पर करीब तिरपन हजार करोड़ रुपए का कर्ज है। राज्य सरकार को कर्ज का ब्याज भुगतने तक के लिए कर्ज लेना पड़ रहा है। यही वजह है कि कर्ज का केवल 40 प्रतिशत ही विकास योजनाओं के काम आ पा रहा है। कर्ज से उत्तराखंड राज्य का जन्म से ही नाता रहा है। राज्य गठन के समय प्रदेश की प्रति व्यक्ति आय मात्र पंद्रह हजार रुपए थी। राजस्व भी करीब साढ़े तीन हजार करोड़ था। उद्योग न के बराबर थे। अंतरिम सरकार को इस चुनौती का सामना करना था तो कर्ज एक ही तरीका बचा था। इसके बाद पूर्व सीएम एन डी तिवारी के कार्यकाल में भी कर्ज से परहेज नहीं किया गया। 2008 में भुवन चंद्र खंडूड़ी मुख्यमंत्री बने तो सरकार का ध्यान कर्ज की ओर गया। इसके बावजूद कर्ज से परहेज नहीं किया गया। इतना जरूर रहा कि 2005 में लागू वित्तीय प्रबंधन अधिनियम के तहत कर्ज को जीडीपी के अनुपात में कम से कम रखने की कोशिश की जाती रही। अब भी प्रदेश में कर्ज मानक से अधिक नहीं है, लेकिन इसका आकार बढ़ता ही जा रहा है। इस समय प्रदेश पर करीब तिरपन हजार करोड़ रुपए का कर्ज है, जो कि इस बार के कुल बजट के बराबर है। प्रदेश को कर्ज का मर्ज किस तरह से परेशान कर सकता है, यह कैग की हाल ही में आई रिपोर्ट से भी साबित हो रहा है। इस रिपोर्ट के मुताबिक प्रदेश सरकार को अगले 10 साल के बकाया छब्बीस हजार छह सौ बासठ करोड़ रुपए में से चौबीस हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए का भुगतान करना होगा। इसके साथ ही ब्याज के पंद्रह हजार आठ सौ तिरसठ करोड़ रुपए भी हैं, यानी सरकार को करीब चालीस हजार करोड़ रुपए का भुगतान करना है। प्रदेश सरकार की ओर से लिए गए कर्ज का हिसाब देखा जाए तो यह कर्ज प्रदेश की योजनाओं के खाते में कम ही जा रहा है। कैग रिपोर्ट के मुताबिक कर्ज का अधिकतम 40 प्रतिशत ही विकास योजनाओं के काम आ रहा है। बाकी का हिस्सा पूर्व में लिए गए उधार और ब्याज के भुगतान में निकल जा रहा है। साफ है कि नई संपत्ति न होने की वजह से इस कर्ज से सरकार को रिटर्न न के बराबर ही मिल रहा है।